बागेश्वर धाम के महंत पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री इन दोनों चर्चा में हैं और हमारे साथ मौजूद हैं अयोध्या से जगत गुरु परमहंस आचार्य। महाराज जी, आप पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री के जो चमत्कार हैं उसको लेकर के आपने आ, कहा है कि वो चमत्कार नहीं है, क्या है वो?
देखिए, मध्य प्रदेश छतरपुर जिला के गड़ा गांव के रहने वाले पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री वो बताते हैं कि पाँच पाँच दिनों तक वो रह जाते थे पार्ले बिस्कुट खा के। इतनी घर की जो आर्थिक स्थिति थी बहुत ख़राब नाजुक थी। अच्छा हुआ भगवान की कृपा से धीरे धीरे समय बदल गया। बड़ी अच्छी बात है। मैं उनका जो है तो प्रशंसक भी हूँ, हमने उनका पुरजोर समर्थन भी किया है कई बार। लेकिन जो वो ये कहते हैं कि पेशी लगाते रहो, यहाँ आते रहो और ठीक हो जाओगे, मैं ये हम गए थे वहाँ, हमने देखा तमाम लोग मेरे पास दौड़ के आए, कहे कहे छः छः महीने से आ रहा हूँ, कितनी बार से पेशी लगा रहा हूँ, कोई आराम ही नहीं हो रहा है। तो ये भ्रम में नहीं डालना चाहिए। मैं उनको बताऊँगा आपके चैनल के माध्यम से कि पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री एक जनवरी को मैंने उनको सुझाव दिया था कि आप भारत को संवैधानिक रूप से हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए हमारा अभियान चल रहा है, उसको आप आगे बढ़ाइए। उन्होंने मेरे आदेश का पालन किया और उस पर मैं उनका जो है तो मुझे प्रसन्नता भी है। राम कथा कहें अच्छी बात है, सनातन धर्म का प्रचार करें अच्छी बात है, लेकिन लोगों को गुमराह करना चमत्कार के नाम पर, अगर चमत्कार वो जानते हैं तो हम कहते हैं आप ज़मीन से निकालिए ना सोना चांदी पैसा, आप बांटिए जो लोग आ रहे हैं, आप लोगों से चंदा क्यों ले रहे हैं? अब वहाँ लोग जो जा रहे हैं उन सबसे आप बेचारा वो जा रहा है कि उसकी नौकरी लग जाए, उससे भी हज़ार पाँच सौ ले ले रहे हो। कोई जा रहा है अब वो श्रद्धा से दे रहा है, लेकिन हमने ये देखा है तमाम बेरोजगार लोग, तमाम दुखी लोग इस आशा से जा रहे हैं कि कोई चमत्कार कर देंगे, किसी को कोई लाभ नहीं हो रहा है।
महाराज जी, वो तो कहते हैं हम कोई आ, किसी भी प्रकार की कोई भी राशि नहीं लेते हैं, जो श्रद्धा से लोग चढ़ा देते हैं बस वही होता है।
जैसे श्रद्धा से लोग जो चढ़ा रहे हैं तो वहाँ जो जाने वाला आदमी है वो दुखी है, वो जा रहा है कि वो उसको ये है कि भाई हो सकता है कि उनको कुछ दे दें, इसी बहाने इनसे मिल लेंगे, इसी बहाने हो सकता है हमारा हमारे ऊपर कोई चमत्कार कर दें। मैं ये कह रहा हूँ, जितने भी देश में जो है हनुमान जी के मंदिर है, प्राण प्रतिष्ठा हुई है, कहीं भी कोई जाए वही हनुमान जी सब जगह हैं। और जहाँ उनको ये कहना चाहिए कि आपके आसपास जो हनुमान जी के मंदिर हैं वहाँ जाइए, आप हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाइए, हनुमान चालीसा पढ़िए, आपका दुख दूर हो जाए, तब तो ठीक है। अब केवल बागेश्वर जाए तो बाकी जो हनुमान जी हैं वो उनकी पूजा कौन करेगा, वहाँ उनके लिए कौन जाएगा दर्शन करने? इस तरह उनको नहीं बोलना चाहिए। ये उनकी दूसरी बात, वो जो कहते हैं मेरे पागलों, अरे भाई तुम अपने को पागल कहो, अपने को तुम मूर्ख कहो, कुछ कहो, लेकिन सबको जो इस तरह की बात बोलते हैं पागल, ये ये अमर्यादित सब गाली है। तो इस तरह की भाषा नहीं बोलना चाहिए। और मैं उनका जो अच्छा कार्य है उसका समर्थक हूँ, लेकिन जो भूत प्रेत, जैसे भूत प्रेत झाड़ना, भूत प्रेत झाड़ना साधुओं का काम थोड़ी है, आचार्यों का काम भूत प्रेत झाड़ना नहीं है, ये ओझाओं का काम है, ये तामसी कार्य है। हम गीता में जो है भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा है, श्रीमद् भगवत गीता के आप नौवें अध्याय का पच्चीसवां श्लोक देख लीजिए, उसमें साफ साफ हम, जो है भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि भूतानि यान्ति भूतेज्या, जो भूतों की पूजा करते हैं भूतों को ही प्राप्त होते हैं, ये तामसी कार्य है। इसलिए जो है मैं पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री का विरोध नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उनके गलत कार्यों का, उनके शब्दों का, उनकी गलत नीतियों का मैं विरोध करता हूँ और जनता को जागरूक करता हूँ कि ऐसा कोई दुनिया में चमत्कार नहीं है कि बिना पढ़े कोई पास हो जाए और बिना काम करे किसी के यहाँ जो है तो धन की वर्षा हो जाए। आप काम करिए, व्यापार करिए, मेहनत करिए, बच्चों को अच्छी शिक्षा दीजिए, अच्छा संस्कार दीजिए, अच्छा स्वास्थ्य दीजिए और अच्छा मेहनत करोगे तो आपका दुख दूर होगा। अब अगर ऐसे हो जाए तो हमने देखा तमाम बड़े बड़े साधु संत क्यों जा रहे हैं भाई हॉस्पिटल, तुम चमत्कार कर दो उनको वहीं ठीक हो जाए। और जितने तमाम जो है चिकित्सालय बने हैं, स्वास्थ्य केंद्र बने हैं, अगर तुम्हारे चमत्कार से ही ठीक हो जाए तो फिर उसकी क्या ज़रूरत है। ये बेवकूफ़ बनाने वाली बातें बंद होनी चाहिए। इससे जो है ये ये वास्तव में पाखंड है और ये इसका जब भंडाफोड़ होता है तो लोगों की फिर श्रद्धा उठ जाती है। तो सनातन धर्म का प्रचार करिए, लेकिन ऐसा काम न करिए कि जिस दिन आपका भंडाफोड़ हो उस दिन जो आपसे जुड़े हुए लोग हैं उनका मुंह काला हो जाए और उनके उनके अंदर से नास्तिकता नास्तिक बन जाए।
महाराज जी, हजारों की संख्या में जिस तरह से वो लोगों का पर्चा पहले से बना देते हैं, ये किस तरह का चमत्कार है? ये भी तो लोग, यही वजह है कि वहाँ तक लोग जाते हैं उनकी श्रद्धा को देखने, उनके चमत्कारों को देखने, अपने बारे में जानने के लिए।
देखिए, जो भीड़ जाती है वो सबका पर्चा थोड़ी बनाते हैं, उसमें से दस पाँच लोगों का पर्चा बनता है। तो इसी से लोगों को समझ लेना चाहिए कि जो हजारों लोग जा रहे हैं, अब जो जा रहा है हर कोई जा रहा है पर्चा बनवाने, सबका तो नहीं बन रहा है। अब वो अपने ढंग से पर्चा बनाते हैं, लेकिन हम उस पर्चे के विषय में कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि हमारे यहाँ ज्योतिष विद्या है जो पहले से ही पंचांग में लिख दिया जाता है कि कब सूर्य ग्रहण लगेगा, कब चंद्र ग्रहण लगेगा। तो हमारे यहाँ ज्योतिष विद्या है जिसकी पढ़ाई होती है, उसके माध्यम से बताया जा सकता है। लेकिन ये दावा करना कि जो उनके यहाँ आएगा तो वो उसकी नौकरी लग जाएगी या उसका रोग दूर हो जाएगा या उसको जो है तो धन मिल जाएगा, ये बिल्कुल गलत है। वो तो खुद ही उन्हीं दुख, उन्हीं दुख जो बेचारे दुखी जा रहे हैं, उन्हीं दुखी लोगों से भले वो नहीं मांगते हैं लेकिन वही तो दे रहे हैं, उन्हीं के देने से उनका जय जयकार हो रहा है, उनका विस्तार हो रहा है। और जो बेचारे दुखी हैं और दुखी होते जा रहे हैं, मरे को मारना है, दुखी को और दबे को दबाना है, तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए। थोड़ा सा जो है वाणी पर संयम रखें। ये आगल पागल की भाषा जो बोलते हैं वो ये अच्छा नहीं है। एक आचार्य की भाषा जो होनी चाहिए उस तरह की बात करें और राम कथा करें, कृष्ण कथा करें, सनातन धर्म का प्रचार करें, भारत को संवैधानिक रूप से हिंदू राष्ट्र घोषित कराने के लिए वो जितना प्रचार करें उसके लिए हम लोग तन मन धन से हैं। अगर जान देना पड़ेगा तो जान दे देंगे उनके लिए।
लेकिन जो लोगों को ये गुमराह करते हैं कि पेशी लगाते रहो दुख दूर हो जाएगा, तमाम बच्चे हम देख रहे हैं पढ़ाई छोड़ के स्कूल नहीं जाते हैं और न बड़े नौजवान लड़के वहाँ जा रहे हैं, पेशी लगा रहे हैं, हैं कहते हैं यहाँ जाएंगे तो अब बिना पढ़े कोई पास थोड़ी हुआ, बिना पढ़े कोई किसी को नौकरी थोड़ी मिलेगी, बिना काम करे किसी को भोजन थोड़ी मिलेगा। तो इस तरह लोगों को अकर्मण्य जो बनाने का काम है ये पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री को नहीं करना चाहिए। आपके चैनल के माध्यम से मैं उनको सुझाव भी देता हूँ। हालांकि मैं उनके मंच पर एक दो बार गया हूँ, वो हमारा बड़ा रिस्पेक्ट करते हैं, हमें लेट के प्रणाम भी करते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम गलत कार्यों का समर्थन करें। जो गलत है वो गलत है।
तो ये थे अयोध्या से जगत गुरु परमहंसाचार्य, जिनका साफ कहना है कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री सनातन धर्म का प्रचार करें, हिंदू राष्ट्र की बात करें, लेकिन जिस तरह से आ, वो दरबार लगाते हैं, दरबार में जो जिस तरह से लोगों को अब्द शब्द कहते हैं, इन सब चीज़ों पे विराम लगना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से सनातन धर्म का प्रचार कर रहे हैं वो, तो कहीं ना कहीं वो बहुत ही जायज़ है। जिस तरह से परमहंस जी ने साफ कहा कि सनातन धर्म का प्रचार का कोई विरोध नहीं कर रहा, लेकिन जिस तरह से दरबार में लोगों से अब्द शब्द कहते हैं, लोगों को पेशी लगाने की बात करते हैं, इन सब चीज़ों पे पूर्ण विराम लगना चाहिए, क्योंकि हमारे पूरे भारत में, पूरे देश में हनुमान जी हर जगह विराजमान हैं। तो जहाँ पर भी हनुमान जी का मंदिर है वहाँ पर पे माथा टेक करके जो है हनुमान चालीसा का पाठ करें तो जो दुख दर्द है वो दूर होगा। अयोध्या से ABP Ganga के लिए ऋषि गुप्ता।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।